हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू प्याज का एक नाश्ता। ये देखिए, ये नाश्ता बहुत ही जल्दी और झटपट बनकर भी तैयार हो जाता है और अपने घर पर रखे हुए सामानों से ही बना लेते हैं। ये देखिए, आज हम इसी नाश्ते को आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वीडियो पर नए आए हैं तो बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइए ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप पर सबसे पहले आए। ये देखिए, इसे बनाने के लिए हमें ज़्यादा सामानों की भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। मैंने चार प्याज ली हुई हैं और चारों प्याज़ों को अच्छी तरीके से मैंने छील लिया है और इसका आगे का पार्ट जो है हमें निकाल लेना है और बीच का ही पार्ट ले लेना है हमें। और देखिए, हमें इसी तरीके से गोल गोल निकाल लेने हैं। इन गोल गोल आकार के ही हमें रखने हैं अपने नाश्ते के लिए। देखिए, इसी तरीके से मैंने सारी प्याज को गोल गोल आकार में काट लिया है, आप देख सकते हैं। उधर से ले लिया है मैंने एक पैन और पैन पर चढ़ा लिया है तेल। मैंने एक चम्मच तेल लिया है, इसे अच्छी तरीके से गर्म होने के बाद जीरा डाल दिया है इसमें एक चम्मच और हींग डाल दिया है एक चुटकी, आप देख सकते हैं। जब ये हमारा अच्छी तरीके से चटक जाएगा, उसी के बाद हमने दो आलू लिए हैं और इन्हें हमें कद्दूकस किया हुआ है अच्छी तरीके से। और देखिए, इन्हें मिला लेते हैं हम अपनी करछली की सहायता से। ऊपर से डाल लेते हैं हम इसमें लाल मिर्च पाउडर, हरा धनिया, सॉरी धनिया है हमारा, और चाट मसाला है। ये देखिए, हल्दी पाउडर डाल लिया है। ऊपर से हमने डाल लिया है अपना हरा पत्ता जो धनिया का होता है, उसे काट कर ये देखिए, इसे अच्छी तरीके से मिला लेते हैं हम अपने ये आलू की जो फिलिंग है इसे तैयार कर कर जैसे ही हमारी तैयार हो जाएगी, इन्हें हमें पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देना है ठंडा हो जाने के लिए। ये देखिए, मैंने पचास ग्राम लिया हुआ है बेसन इसकी फिलिंग के लिए। ये देखिए, जैसे ही हम इसे लेंगे तो इसमें डाल लेते हैं मिर्च पाउडर। मिर्च पाउडर के साथ साथ डाल लेते हैं हम इसमें नमक। नमक हमने पहले पिट्ठी में डाला हुआ है जो हमने इसकी फिलिंग तैयार की है, तो आप कम ही डालें। इसमें हल्दी पाउडर डाल लिया है मैंने, ये डाल लिया है मैंने धनिया और मैंने चाट पाउडर को एक साथ मिलाया हुआ है। ऊपर से डाल लेते हैं हम धनिया की पत्तियाँ, क्योंकि इसमें डंठल का यूज नहीं करना है, हमें सिर्फ पत्तियों का ही यूज करना है। ये देखिए, उसमें डाल लेते हैं हम इसमें एक चम्मच जिसमें हम इसे तारने वाले हैं अपने वड़ा रेसिपी को, उसी में डाल लेते हैं हम इसमें तेल। उसी तेल को जो तेल हमने गरम करा हुआ है, और ये डाल लेते हैं हम इसमें पानी। पानी आपको थोड़ा-थोड़ा कर कर ही डालना है, ज़्यादा नहीं। एक साथ डाल लेंगे तो इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी, इसलिए हमें धीरे-धीरे कर कर पानी ऐड करना है। और इसे चम्मच या जिससे भी आप मिलाना चाहते हैं उससे मिलाते हुए धीरे-धीरे कर कर ये देखिए हमें पेस्ट इस तरीके का रखना है। ये देख सकते हैं कंडीशन इस तरीके की हो, ना ज़्यादा पतली ना ज़्यादा गाढ़ी। और देखिए मैंने जो प्याज काटी हुई है वो ले ली है और ऊपर से जो हमने इसकी आलू की फीलिंग बनाई है वो इस पर लगाएंगे अब हम।
आपने काफ़ी बार प्याज के पकोड़े खाए होंगे, प्याज की काफ़ी कचौरी खाई, लेकिन ये जो नाश्ता आज हम आपके लिए बनाकर दिखाने वाले हैं, ये आपने वड़ा, जो आलू के वड़े हैं, प्याज की kachori हैं, सभी से बहुत अच्छा और जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। ये देखिए, हमने सारों पर लगा ली है इसकी कोटिंग अच्छी तरीके से। और ये देखिए, अब जो हमने जो इसका पेस्ट बना कर रखा हुआ है बेसन का, उसी में हम इसे लगाएँगे। ये देखिए, इसे अच्छी तरीके से हम मिलाएँगे। अगर आप ऐसे नहीं इसे लगा सकते हैं तो आप इसे चम्मच से भी डालकर लगा लें। ये देखिए, हमने इसमें सारों को ऐसे ही डुबो लेते हैं। ये बहुत ही जल्दी भी बन जाता है और खाने में बहुत ही tasty होता है। देखिए, जैसे ही तेल गर्म हो जाता है उसके ऊपर से हम इसे डालेंगे। और ये देखिए, अलटते पलटते हुए हम इन्हें आप देख सकते हैं कितना सुंदर इनका कलर भी आया हुआ है और आप इन्हें बता ही नहीं सकते कि ये हमने प्याज से बनाए हुए हैं।
हटा लूँ।
जो भी इन्हें खाएगा आपकी तारीफ़ किए बगैर रहेगा नहीं और पूछेगा कि आपने बनाए कैसे हैं। ये देखिए, हम सारों को अलटते पलटते हुए इन्हें सेक लेंगे। ना तो हमें गैस ज़्यादा तेज़ रखनी है और ना ही ज़्यादा मंदी, तो इसीलिए आप इसे मीडियम गैस पर ही सेकें तो बहुत ही अच्छे सेकेंगे और क्रिस्पी सेकेंगे। ये देखिए, मैंने पहले उतार लिए हैं, मैं दूसरा कोटिंग भी आपको दिखा देती हूँ कि कैसे उतारना है। हमने सारे को उतार लिया, आप देख सकते हैं। ये देखिए कितना सुंदर कलर आया हुआ है। ये मैंने इसमें चटनी ली है। चटनी मैंने इसमें हरे धनिया और प्याज और टमाटर से बनाई हुई है हरी मिर्चों के साथ। चाहे तो आप इसे टमाटर सॉस के साथ भी ले सकते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छा बना हुआ है हमारा नाश्ता।
मैं दिखाऊँगी ले तू करके दिखा दे तोड़ के।
दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये देखिए कितना अच्छा बना है, आप देख सकते हैं। आपने कितनी बार पकौड़े खाए होंगे, पकौड़ी खाई होंगी, लेकिन ये सबसे अलग और हटकर है ये नाश्ता। चटनी के साथ तो इसका टेस्ट बहुत बहुत अच्छा आता ही है।